हेलो दोस्तों, हमारे घर से कुछ दूर एक गांव है हरिहरपुर। यह कहानी उसी गांव के एक लड़के की है। वह लड़का काफ़ी दिनों से दूसरे शहर जाकर काम की तलाश कर रहा था और आखिरकार उसे काम मिल जाता है। वह लड़का अपना सारा काम पूरी ईमानदारी और मेहनत से पूरे दिन करता था। यह देखकर उसका मालिक बहुत खुश हो जाता है। अब धीरे धीरे आठ महीनों तक ऐसा ही चलता है। आठ महीने बाद वह लड़का अपने मालिक से कहता है, अब मैं कुछ दिनों के लिए अपने घर जाना चाहता हूँ। और उस लड़के को पूरी उम्मीद थी कि उसका मालिक उसे घर जाने से नहीं रोकेगा, लेकिन उस लड़के के सोच से विपरीत काम हुआ। उसका मालिक कहता है, नहीं, तुम्हें अभी दो महीने का और काम करना है और फिर उसके बाद अपने घर जा सकते हो। लड़के को थोड़ा गुस्सा आता है, लेकिन वह अपने गुस्से को शांत करके मालिक से पूछता है, तो बताइए मालिक, कौन सा काम करना है? उसका मालिक कहता है, हमें एक घर खरीदना है। तुम पूरे शहर में घूमो और तुम्हें जो सबसे अच्छा घर लगे वह घर खरीद लो, और जैसे ही यह काम खत्म हो जाता है तुम अपने घर कुछ दिनों के लिए जा सकते हो। यह सुनकर वह लड़का खुश हो जाता है और जल्दी जल्दी घर को खरीदने का काम खत्म कर देता है। वह मालिक के पास जाता है और कहता है, मालिक, मैंने सबसे अच्छा और सुंदर घर आपके लिए खरीद लिया है। मालिक हैरान हो जाता है और कहता है, सिर्फ पंद्रह दिनों में तुमने अच्छा सा घर खरीद भी लिया। वह लड़का कहता है, हाँ, ये घर काफ़ी अच्छा और सुंदर था, इसलिए मैंने खरीद लिया। और कहता है कि क्या अब मैं अपने घर कुछ दिनों के लिए जा सकता हूँ? मालिक कहता है, नहीं, तुम सिर्फ दो दिनों के लिए अपने घर जा सकते हो। वह लड़का कहता है, अरे मालिक, मुझे गांव जाने में एक दिन लगेगा, तो कैसे भला मैं दो दिनों में वापस आ जाऊंगा। मुझे मेरे परिवार के साथ कुछ समय बिता बिताना है। मालिक खुश होकर कहता है कि अब से तुम हमेशा अपने परिवार के साथ ही रहोगे। जो घर मैंने तुम्हें खरीदने के लिए कहा था वह घर तुम्हें और तुम्हारे परिवार के लिए मेरे तरफ से एक तोहफा है।
यह सुनकर वह लड़का खुश होने के बजाय अफसोस में पड़ जाता है और कहता है, अगर मालिक आपने मुझे पहले ही कहा होता तो ये घर आप मेरे लिए खरीद रहे हैं तो मैं थोड़ा और जानकारी प्राप्त करके इससे और अच्छा घर खरीदता। मालिक ने कहा, मैंने तो तुम्हें दो महीने दिए थे और तुम तो पंद्रह दिन में खरीदकर तुमने अपना नुकसान किया है। और फिर वह लड़का अपने पूरे परिवार के साथ उसी घर में खुशी खुशी रहने लगा। असल ज़िंदगी में भी हमारे साथ यही होता है और हमेशा वक्त जाने के बाद यही कहते हैं कि अगर मुझे पता होता तो मैं इससे भी अच्छा कर देता। इसलिए आप सभी ज़िंदगी में जो भी कर रहे हो उसे पूरे जुनून और मेहनत के साथ करें। क्या पता आप आज जो काम कर रहे हो वो आने वाले समय में आपकी ज़िंदगी बदल दे। आज की हमारी ये कहानी सुनने के बाद आपको मजबूर कर देगी पूरी ईमानदारी और मेहनत से अपना काम करने के लिए। हमारी कहानी अच्छी लगे तो अपने दोस्तों संगे संबंधियों को शेयर करें और उनसे सब्सक्राइब के लिए बोले। Sadhana banarsi voice. धन्यवाद।